संत achyutananddas जी ने अपनी पुस्तक bhabisyamalika में Kalki Avatar के बारे में बताया है। भगवान विष्णु अपना Kalki Avatar कब और कहाँ लेंगे, किस तरह के परिवार में लेंगे और वह किस तरह से कब और कैसे सबके सामने आएंगे। संत achyutananddas जी ने कलयुग के अंत के समय में क्या-क्या घटित होगा यह बहुत ही स्पष्ट भविष्यवाणी की है, जिस पर हमने एक अलग से वीडियो भी बनाया है कि कलयुग का अंत कब और कैसे होगा, जिसकी शुरुआत कैसे होगी। अगर आप जानना चाहते हैं कि ये सब घटनाएं कैसे और किस तरह से होंगी तो नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने वीडियो का लिंक दे दिया है। धार्मिक एवं पौराणिक मान्यता के अनुसार जब जब इस धरती पर पाप और अन्याय बढ़ा है तब तक भगवान विष्णु किसी न किसी रूप में धरती पर पापियों का विनाश करने के लिए प्रकट हुए हैं। वामन अवतार, Narasimha Avatar, Matsya avatar, Rama Avatar, Krishna Avatar, ये सभी इस बात का प्रमाण हैं। शास्त्रों के मुताबिक कलयुग में भी भगवान विष्णु अवतार लेंगे। भगवान विष्णु के दस अवतारों का उल्लेख शास्त्रों में मिलता है, जिनमें से उन्होंने अब तक नौ अवतार लिए हैं, लेकिन कलयुग में उनका अंतिम अवतार लेना अभी बाकी है। ऐसा माना जाता है कि कलयुग जब अपनी अंतिम सीमा पर पहुंच जाएगा, जब शासकों का अन्याय बढ़ जाएगा, चारों तरफ पाप बढ़ जाएगा और अत्याचार का बोलबाला होगा, तब इस जगत का कल्याण करने के लिए भगवान विष्णु Kalki रूप में अवतार लेंगे। Kalki को विष्णु का भावी और अंतिम अवतार माना गया है। भगवान का यह अवतार निष्कलंक भगवान के नाम से जाना जाएगा। विष्णु जी Kalki का अवतार लेकर कलयुग का अंत करेंगे और फिर धर्म युग की स्थापना करेंगे। श्री भगवत गीता के मुताबिक भगवान विष्णु का Kalki Avatar चौंसठ कलाओं से पूर्ण होगा। भगवान Kalki सफेद घोड़े पर सवार होंगे, तलवार से दुष्टों का संहार करेंगे, तब सतयुग प्रारंभ होगा और पापियों का नाश करके पृथ्वी पर धर्म की स्थापना करेंगे। श्री भगवत पुराण और भविष्य पुराण में कलयुग के अंत का वर्णन मिलता है। कलयुग के अंत और Kalki Avatar के संबंध में अन्य पुराणों में भी इसका वर्णन मिलता है। संत achyutananddas जी ने Kalki Avatar के बारे में bhabisyamalika में क्या भविष्यवाणी की है? संत achyutananddas जी ने अपने पुराण में लिखा है, भगवान विष्णु Kalki स्वरूप में संबल नामक ग्राम में प्रकट होंगे, जो उड़ीसा में भी है और उत्तर प्रदेश में भी है। परंतु संत अच्युतानंद जी का संकेत शायद संबलपुर उड़ीसा से है। श्री Kalki के पिता का नाम विष्णु यश विष्णु शर्मा तथा माता का नाम जशोवंती होगा। भगवान चक्रपाणि या चक्रधर के नाम से जन्म लेंगे। Kalki उनके पुत्र के रूप में जन्म लेंगे और अल्पायु में ही वेद आदि शास्त्रों का पाठ करके वह महापंडित हो जाएंगे। बाद में वे जीवों के दुख से परेशान होकर महादेव की उपासना करके अस्त्र विद्या प्राप्त करेंगे। भगवान Kalki के तीन बड़े भाई भी होंगे। भगवान Kalki की दो पत्नियां होंगी। पहली लक्ष्मी का स्वरूप पद्मा होगी और दूसरी पत्नी वैष्णवी शक्ति रूपा रमा होगी, जिनसे उन्हें चार पुत्र भी होंगे। भगवान विष्णु के छठे अवतार भगवान परशुराम Kalki भगवान के गुरु की भूमिका निभाएंगे। भगवान परशुराम ही Kalki Avatar को अस्त्र शस्त्र चलाने तथा धर्मशास्त्रों की विद्या में पारंगत करेंगे तथा उनका मार्ग प्रशस्त करेंगे। भगवान कल्कि पब्लिसिटी से दूर रहेंगे और अपने भक्तों के साथ जुड़कर अंडरग्राउंड रहेंगे। वे उचित समय आने पर ही सबके सामने आएंगे। भविष्य मालिका के अनुसार चौहत्तर हजार भक्त एक ही जगह जन्म लेंगे, जो पूर्व जन्म में महाभारत काल में थे। चौसठ धार्मिक गुरु और आठ अन्य अधिकारी भी जन्म लेंगे। भगवान कल्कि अपनी लीलाओं द्वारा विश्व में युद्ध की परिस्थिति बना देंगे। तत्पश्चात भीषण युद्ध होंगे। महायुद्ध में भविष्य मालिका के अनुसार सप्त चिरंजीवी हनुमान, अश्वत्थामा, बाली, व्यास, विभीषण, कृपाचार्य और परशुराम, ये सभी भगवान कल्कि का साथ देंगे। संत achyutananddas जी ने भविष्य मालिका में भारत के आखिरी राजा की भी भविष्यवाणी की है कि भारत का आखिरी राजा एक शक्तिशाली हिंदू राजा होगा, जो योगी पुरुष होगा और जिसकी कोई संतान नहीं होगी। यहाँ पर यह उन्होंने किसके लिए कहा है यह अभी स्पष्ट नहीं है, पर अभी तक अगर देखा जाए तो उनकी कई भविष्यवाणी काफी हद तक सही हुई हैं।